वेलकम बच्चों, कैसे हैं आप लोग? डेफिनेटली आप लोग बहुत अच्छे होंगे। और आज देख रहे हैं हम लोग आज एनिमल के बारे में पढ़ाई करेंगे, जैसे कि जानवर क्या खाते हैं, कहाँ रहते हैं, कैसे रहते हैं, हमारे लिए वो कितना उपयोगी हैं, इस तरह की कई बातें इस चैप्टर में दी हुई है। तो आइए हम लोग इस चैप्टर को पढ़ना शुरू करते हैं। मैं हूं दुलार चंद दास और स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे YouTube channel Study With Dular में। इसी प्रकार आप हमारे चैनल से जुड़े रहें। You have learn that why animals move और लिव इन ग्रुप्स। जानवर समूह में क्यों चलते या रहते हैं, यह आप पहले ही पढ़ चुके हैं। Some animals are shy and some play with us. कुछ जानवर शर्मीले होते हैं और कुछ हमारे साथ खेलते हैं। They protect their young ones from enemies and other animals. वे अपने बच्चों को शत्रुओं और दूसरे जानवरों से रक्षा करते हैं। In previous class you have learn that bees collect nectar E T C. आप पिछले कक्षा में पढ़ चुके हैं कि मधुमक्खी फूल से रस जमा करती है इत्यादि। You have also learn about body parts. आप शरीर के अंग के बारे में भी पढ़ चुके हैं। There are two types of body parts, internal and external. शरीर के अंग दो प्रकार के होते हैं, आंतरिक और बाह्य। Some organs receive messages. कुछ अंग संवेदना प्राप्त करते हैं। These are called as sense organs. इसे ज्ञानेंद्रियां कहते हैं। Sense organs are our windows to the outside world. हमारी ज्ञानेंद्रियां ऐसे अंग हैं जिसके द्वारा हम बाहरी दुनिया को जान पाते हैं। We become aware of our surrounding because of our sense organ. हम अपने ज्ञानेंद्रियों के कारण अपने पास पड़ोस के बारे में सावधान रहते हैं। अर्थात है कि हम अपने ज्ञानेंद्रियों से जो जानकारी प्राप्त करते हैं उसके द्वारा आसपास में घटने वाली घटनाओं से हम लोग सावधान रहते हैं। In this chapter you will learn about sense organs of other animals and their comparison with human. इस चैप्टर में आप लोग सीखेंगे दूसरे जानवरों के सेंस ऑर्गन्स और मनुष्यों से उसकी तुलना के बारे में। How animals eat, sleep, communicate E T C. जानवर कैसे खाते हैं, कैसे सोते हैं और कैसे एक दूसरे जानवर से जुड़े हुए रहते हैं इत्यादि। इसके अलावा और भी कुछ है दिया हुआ है इसमें। सेंस ऑर्गन्स, ज्ञानेंद्रियाँ।
There are five sense organs in our body. Eyes, ears, nose, tongue and skin. हमारे शरीर में पांच ज्ञानेंद्रियां हैं, आँखें, कान, नाक, जीभ और त्वचा। We receive a variety of information from the environment around us through the sense organs. हम अपने ज्ञानेंद्रियों के द्वारा अपने चारों ओर के पर्यावरण से अनेक प्रकार की जानकारियाँ प्राप्त करते हैं। Like us, animals also have sense organs that help them to locate food and other objects. हमारी ही तरह जानवरों के भी ज्ञानेंद्रियाँ होती हैं जो उसे खाना ढूंढने में और दूसरे प्रकार की चीज़ों को ढूंढने में मदद करती है। But in some animals some of the sense organs are more developed and sharper as compare to others. कुछ जानवरों में दूसरे जानवरों के अपेक्षा उसके कुछ सेंस ऑर्गन्स अत्यधिक विकसित और तेज होता है। Some senses are more developed in one kind of animals than the other. किसी एक प्रकार के जानवरों में दूसरे जानवरों की अपेक्षा सेंस ऑर्गन अधिक विकसित होता है। Many animals have very sharp senses unlike human beings. बहुत सारे जानवरों में बहुत ही तेज संवेदन शक्ति होता है जैसा कि मनुष्यों में नहीं होता। सेंस ऑफ स्मेल, सूंघने की शक्ति। Most animals use their sharp sense of smell to find food and to detect danger. अधिकतर जानवर भोजन ढूंढने और खतरे का अनुमान लगाने के लिए अपने तेज संवेदन शक्ति का उपयोग करते हैं। A dog is often seen sniffing around to locate food. अक्सर आप कुत्ते को देखते हैं कि वह चारों ओर सूंघ कर अपने भोजन का पता लगाता है। Similarly, scavenger like hyena and other animals like bear, ant, honeybee, mosquito, shark all move toward their food with the help of their sense of smell. उसी प्रकार स्कैवेंजर जैसे लकड़बग्घा और दूसरे जानवर जैसे कि भालू, चींटी, मधुमक्खी, मच्छर, शार्क, ये सभी अपने सूंघने की शक्ति से अपना भोजन ढूंढ लेते हैं। स्कैवेंजर का मतलब होता है वो जानवर जो मरे हुए जानवरों के मांस खाते हैं। इसे सफाई वाला जानवर भी कहा जाता है, जो जंगलों को साफ रखते हैं, उसे ही स्कैवेंजर कहा जाता है। सेंस ऑफ विजन, देखने की शक्ति। Most birds have a very sharp vision. अधिकतर पक्षियों में देखने की क्षमता बहुत ही तेज होता है। Birds of prey like eagle can see a rat on the ground from high up in the sky. शिकारी पक्षी जैसे एक ईगल ऊंचे आसमान से जमीन के चूहे को देख सकता है। Tiger and leopard can see very well even in the dark. बाघ और तेंदुआ अंधेरे में भी साफ-साफ देख सकते हैं।
A leopard can see its prey from about hundred metres. एक तेंदुआ लगभग सौ मीटर दूर से अपने शिकार को देख सकता है। Insects have compound eyes that are made up of thousands of lenses. कीड़ों में संयुक्त आंखें होती है जिसमें हजारों लेंस लगे होते हैं। They see easily all side. वे सभी तरफ आसानी से देख सकते हैं। सेंस ऑफ हियरिंग, सुनने की शक्ति। Some animals have very strong sense of hearing. कुछ जानवरों में सुनने की क्षमता बहुत तीव्र होती है। A bat make sound that strike the objects around and come back. एक चमगादड़ ध्वनि उत्पन्न करता है और आसपास की वस्तुओं से टकराकर ध्वनि वापस आ जाती है। By this method the bat locates the direction and distance of its food. इस विधि का उपयोग कर चमगादड़ अपने भोजन का स्थान और दूरी पता करता है। This ability is called echolocation. इस योग्यता को प्रतिध्वनि स्थिति निर्धारण कहते हैं। इको का हिंदी अर्थ मैं आप लोगों को हिंदी में लिख के दिखा देता हूँ। प्रतिध्वनि स्थिति निर्धारण, इको का, इकोलोकेशन का यह मीनिंग होता है। An owl easily move in night and catches its food as it can hear sounds ten times better than human. एक उल्लू रात में आसानी से घूमता है और अपने भोजन को पकड़ता है। यह मनुष्यों से दस गुना बेहतर सुन सकता है। सेंस ऑफ टच, छूने की शक्ति, स्पर्श करने की शक्ति। Some insects like cockroach and grasshopper have hairs on their legs and all over its body that detects the direction of its prey. कुछ कीड़े जैसे कि तिलचट्टा और फतिंगा, इसके टांगों और पूरे शरीर में छोटे-छोटे बाल होते हैं जिसके द्वारा यह अपने शिकार का पता लगाते हैं। Aquatic animals like fish have unique sensory organs called lateral lines. जलीय जानवर जैसे कि मछली में एक अनोखा संवेदन अंग होता है जिसे लेटरल लाइन कहते हैं। लेटरल लाइन का अर्थ होता है पार्श्व रेखा। तो मैं इसको हिंदी में लिख के दिखा देता हूँ आप लोगों को। लेटरल लाइन का अर्थ होता है पार्श्व रेखा। By lateral lines fishes feel change in water pressure. इस लेटरल लाइन के द्वारा मछलियाँ पानी में बदले हुए दबाव को महसूस करती है।
Other animals like cat and tiger use their whisker to move in the dark. दूसरे जानवर जैसे कि बिल्ली और बाघ अंधेरे में घूमने के लिए अपने मूछों का उपयोग करते हैं। Without bumping into objects and they catch their prey. वे बिना किसी वस्तु से टकराए अपने शिकार को पकड़ लेते हैं। Butterflies feel their surrounding with a pair of antenna and suck the nectar of food. तितलियाँ अपने एक जोड़े मूछों के द्वारा अपने आसपास की स्थिति को जानते हैं और फिर फूलों से रस चूसते हैं। यहाँ फूल लिखा हुआ है, फ्लावर नहीं लिखा हुआ, लेकिन वो फूल का ही रस चूसते हैं। नेक्टर का अर्थ होता है फूल का रस। सेंस ऑफ विजन, देखने की शक्ति। Generally tongue is use to taste purpose. सामान्यतः स्वाद को जानने के लिए जीभ का उपयोग किया जाता है। But some animals have taste sense on other body parts like the entire body of an earthworm is covered with taste buds. लेकिन कुछ जीव स्वाद पता करने के लिए अपने शरीर के दूसरे भागों का उपयोग करते हैं, जैसे कि केंचुआ। केंचुआ का पूरा शरीर टेस्ट बड्स से ढका होता है। टेस्ट बड्स का अर्थ होता है स्वाद तंतु। ये सब ऐसे वर्ड हैं जिसको इंग्लिश में जानना ही बेहतर है। अगर हम इसको हिंदी में पढ़ते हैं या बतलाते हैं तो वो और समझ में नहीं आएगा, इसीलिए हालांकि मैं बतला देता हूँ, टेस्ट बड्स का मतलब होता है स्वाद तंतु। तो हम लोग इसी रूप में जानेंगे तो वो अच्छा, ज़्यादा अच्छा रहेगा। Taste buds. Bee and butterflies have taste receptor in the feet. तितली और मधुमक्खी अपने पैरों के संग्राहक से स्वाद पता करते हैं। A dolphin first tastes it food and then it. एक डॉल्फिन पहले भोजन चखता है फिर वह खाता है। पहले वो खा के देखता है तब उसे पता चलता है ये खाने के लायक है, उसके बाद ही वो उसको खाता है। How do animals communicate and sleep. जानवर कैसे एक दूसरे से जुड़ते हैं और सोते हैं। Like us, animals also speak to communicate and take rest. हमारी ही तरह जानवर एक दूसरे से बात करते हैं और आराम भी करते हैं। In previous class you learn that birds communicate with one another by calling और सिंगिंग। आप पिछले क्लास में पढ़ चुके हैं कि पक्षी बुलाकर या गाकर एक दूसरे से जुड़े रहते हैं। Similarly you hear dog barks, yelps, whines and growls to communicate its feeling. उसी प्रकार कुत्ते भौंक कर, कराह कर, इतने सारे जो वर्ड दिए हुए हैं यहाँ पे, ये किसी न किसी तरह का आवाज़ का ही वर्ड दिया हुआ है। गुर्रा कर अपनी फीलिंग या अनुभव एक दूसरे से बांटते हैं।
It wags its tail when it is happy. जब यह खुश होता है तो अपनी पूंछ हिलाता है। And hides its tail between its leg when scared. और जब यह डर जाता है तो अपनी पूंछ दोनों टांगों के बीच छुपाने लगता है। Other animals like cat, cow, goat, buffalo, hen, cock, duck, etc produce sound and call other. दूसरे जानवर जैसे कि गाय, बकरी, भैंस, मुर्गी, मुर्गा, बतख इत्यादि आवाज़ करके दूसरे को पुकारने लगते हैं। Generally human beings sleep for about seven to eight hours, but some animals sleep for long hours. सामान्यतः मनुष्य सात से आठ घंटा सोता है, लेकिन कुछ जानवर कई घंटे तक सोते हैं। For example, brown bat sleeps for about twenty hours a day. उदाहरण के लिए भूरे रंग का चमगादड़ एक दिन में लगभग बीस घंटा सोता है। Sleeping duration depends on the spending of energy. सोने का समय इस बात पर निर्भर करता है कि उसने कितनी ऊर्जा खर्च किया है। Small animals sleep for longer hours than big animals because they spend more energy. छोटे जानवर बड़े जानवरों की अपेक्षा अधिक सोते हैं क्योंकि वे अधिक ऊर्जा भी खर्च करते हैं। Fish reduce their swimming speed to get rest. मछली आराम करने के लिए अपनी तैरने की गति कम कर देती है। Dolphin sleeps with one eye open. Dolphin एक आंख खुला रखकर सोता है। When a cow sleeps her eyes are open for about two to four hours. गाय जब सोती है तो उसकी आंखें लगभग दो से चार घंटा खुली रहती है। This is in all grazing animals. यह सभी चरने वाले जानवरों के साथ होता है। A horse sleeps while standing. एक घोड़ा खड़े खड़े सो लेता है। Dog and cat close their eyes to sleep. कुत्ता और बिल्ली अपनी आंखें बंद करके सोते हैं। Birds sleep on the branches of trees और इन their nest. पक्षियाँ पेड़ों की डालियों पर सोते हैं या अपने घोंसले में सोते हैं। Tiger, koala and dolphin sleep about sixteen, eighteen and ten hours respectively. बाघ, कोला और डॉल्फिन क्रमशः सोलह, अठारह और दस घंटे सोता है। यहाँ पे रेस्पेक्टिवली दिया हुआ है, इसका मतलब है क्रम संख्या के अनुसार। जैसे कि यहाँ पे टाइगर, कोला और डॉल्फिन दिया हुआ है सीरियल नंबर से, तो ये सीरियल नंबर से अंक सेवन सिक्सटीन टाइगर के लिए, एटीन कोला के लिए और टेन डॉल्फिन के लिए, इस प्रकार दिया हुआ है। Sleeping is a very important phenomenon in the living animals to give rest to their bodies. सोना जानवरों के लिए एक बहुत ही आवश्यक प्राकृतिक घटना है जिससे वे अपने शरीर को आराम दे पाते हैं।
Usefulness of animals, जानवरों की उपयोगिता। In this section you will learn about the usefulness of animals. इस भाग में आप जानवरों की उपयोगिता के बारे में सीखेंगे। Animals are very useful for us. जानवर हमारे लिए बहुत ही लाभदायक होते हैं। फूड, भोजन। Food is a substance which gives energy and maintain our body. भोजन एक ऐसा पदार्थ है जिससे हमें ऊर्जा मिलता है और हमारा शरीर स्वस्थ रहता है। An animal is also a source of food. एक जानवर भी भोजन का स्रोत होता है। It gives us milk, eggs, meat and honey. यह हमें दूध, अंडा, मांस और शहद देता है। We use milk to make milk products like cheese, curd, sweets etc. दूध से हम लोग पनीर, दही, मिठाइयाँ इत्यादि बनाते हैं। क्लोथिंग, कपड़े। Clothes are very important for us. कपड़े हमारे लिए बहुत ही आवश्यक हैं। Clothes protect us from cold, heat, rain, wind, sunlight etc. कपड़ा हमें ठंड, गर्मी, बारिश, वायु, धूप इत्यादि से बचाता है। Some clothes come from plants. कुछ कपड़े पौधों से मिलते हैं एंड सम फ्रॉम Animals, और कुछ कपड़े जानवरों से मिलते हैं। लाइक सिल्क क्लॉथ, जैसे कि रेशम के कपड़े, ऊल, लेदर, ऊन हो गया, ये हमें जानवर से मिलता है। लेदर, चमड़े जो हम लोग पहनने के रूप में यूज़ करते हैं, तो वो हम, वो भी हमें जानवरों से मिलता है। Silk is obtain from silk worm. रेशमी कपड़े हमें रेशम के कीड़े से प्राप्त होता है। The fur of animals like goat, sheep, camel, yak etc is used to make woollen clothes that keep us warm. जानवर जैसे कि बकरी, भेड़, ऊंट, आक इत्यादि के बाल ऊनी कपड़े बनाने के लिए उपयोग किया जाता है। We wear some leather clothes like jackets, belts, shoes and use tent for mountaineers. हम लोग कुछ चमड़े से बने कपड़े भी पहनते हैं, जैसे जैकेट, जैकेट को हिंदी में फतूही बोला जाता है। बेल्ट, मैंने पहले ही बतलाया कि कुछ ऐसे वर्ड हैं जिसे आप इंग्लिश में ही जानें तो ज़्यादा बेहतर है। जैसे बेल्ट हो गया, बेल्ट को हम लोग बेल्ट ही बोलते हैं, उसको हिंदी में कभी नहीं बोलते हैं। वैसे बेल्ट को कमरबंद बोला जाता है। बेल्ट, जूते और पहाड़ों में चढ़ने वाले लोग चमड़े से टेंट बनाते हैं। The skin of animals like cow, buffalo, snake, camel etc are used for making clothing things after their death. जानवर जैसे कि गाय, भैंस, सांप, ऊँट इत्यादि के मरने के बाद उसके चमड़े से पहनने वाली चीज़ें बनाई जाती हैं। मेडिसिन्स, दवाइयाँ। Some medicines are obtained from animals like fish.
कुछ दवाइयाँ जानवरों से प्राप्त की जाती है, जैसे कि मछली से। Cod liver oil and shark liver oil are rich source of vitamins. Cod liver oil और शार्क लिवर ऑयल विटामिन के समृद्ध स्रोत हैं। ये मछलियों से पाए जाने वाले तेल, उनकी चर्बी से जो बनता है, उनके नाम दिए हुए हैं। Snake venom is used to cure snake bites. सांप के जहर को सांप के दंश को ठीक करने के लिए प्रयोग किया जाता है। सांप जब किसी को काट लेता है तो उसका दवा देने के लिए उसका एंटीडोज सांप के जहर से ही बनाया जाता है। इस प्रकार सांप का जहर काम आता है। ट्रांसपोर्ट, आवागमन। In ancient time people used animals as means of transport. प्राचीन काल में लोग जानवरों को यातायात के साधन के रूप में उपयोग करते थे। Nowadays animals are used for transport only in a few areas like village, hilly areas etc. आजकल यातायात के लिए जानवरों का उपयोग कुछ क्षेत्रों में होता है, जैसे कि गांव, पहाड़ी क्षेत्रों में इत्यादि। Animals like horse, elephant, donkey, ox, mule are very common for transport use, but in polar regions where only snow is present, reindeer, a type of dog, is used for pulling sledge, a type of vehicle. जानवर जैसे कि घोड़ा, हाथी, गधा, बैल और खच्चर को सामान्य रूप से यातायात के लिए उपयोग किया जाता है, लेकिन ध्रुवीय क्षेत्र में जहां सिर्फ बर्फ होते हैं, रेंडियर जो कुत्ते की तरह होते हैं वे एक फिसलने वाली गाड़ी खींचते हैं। जहाँ पे बर्फ होती है वहाँ पे एक फिसलने वाली गाड़ी होती है जिसको स्लेज कहा जाता है। तो इसका कोई हिंदी अर्थ निकलने वाला नहीं है, स्लेज फिसलने वाली गाड़ी। डेकोरेटिव आइटम्स, सजावटी वस्तुएं। Some animals and their body parts are used for decorative items, ornaments, comb और ज्वेलरी। कुछ जानवरों और उसके अंगों को सजावटी वस्तु, आभूषण, कंघी या जेवर के रूप में उपयोग किया जाता है। Pearls which are used to make jewellery are obtained from oysters. जेवर में उपयोग होने वाला मोती सीप से प्राप्त होता है। ऑयस्टर का मतलब है सीप, जो समुद्र के किनारे रहता है। The teeth of elephant, horn of rhinoceros are used to make ornaments and combs. हाथी के दांत, गेंडा का सींग आभूषण और कंघी बनाने में उपयोग किया जाता है। स्किन ऑफ बियर, टाइगर और other animals are used as decorative items. भालू, बाघ और दूसरे जानवरों के चमड़े को सजावटी वस्तु के रूप में उपयोग किया जाता है। फ्यूल, ईंधन। Some animals give us fuel. कुछ जानवर हमें ईंधन भी देते हैं, मतलब कुछ जानवरों से हमें ईंधन प्राप्त होता है। Animals waste like cow dung is used to produce biogas and cow dung cake.
जानवरों के मल जैसे कि गाय का गोबर से बायोगैस और गोईठा बनता है। एंटरटेनमेंट, मनोरंजन। Some animals like lion, tiger, elephant, monkey etc are best to entertain people with their antics in the circus. कुछ जानवर जैसे कि शेर, बाघ, हाथी, बंदर इत्यादि लोगों के मनोरंजन के लिए सर्कस में अनोखे करतब दिखाते हैं। Sports. Some animals are used for sports. Sports का मतलब होता है खेलकूद। कुछ जानवर खेलकूद में भी उपयोग किए जाते हैं। Horse is used for horse racing and polo and bull is used for bull fighting in Spain. घोड़े को घोड़ा दौड़ने की प्रतियोगिता और पोलो में उपयोग किया जाता है तथा स्पेन में सांड को सांड लड़ाई में उपयोग किया जाता है। पोलो और हॉर्स रेसिंग ये खेल का नाम है, इसमें घोड़े का उपयोग किया जाता है और स्पेन में सांड लड़ाई का एक खेल होता है तो सांड को उसमें उपयोग किया जाता है। इस प्रकार के गेम आप कभी टीवी में देख सकते हैं। इंडिया में इस प्रकार के खेल नहीं होता है, सांड वाला कोई खेल नहीं है। और यहाँ पे चैप्टर 1.5 समाप्त हो जाती है। इसमें क्या क्वेश्चंस दिए हुए हैं आइए देखते हैं। यह है इस चैप्टर के क्वेश्चंस। यहाँ पे आंसर this following, यहाँ इसका क्वेश्चन दिया हुआ है। 2 नंबर में फिल इन द ब्लैंक्स यहाँ पे दिया हुआ है और 3 नंबर में ट्रू फॉल्स दिया हुआ है। तो आइए मैं आप लोगों को इसके आंसर बना के दिखाता हूँ। यह है चैप्टर 1.5 Animals का question answer. How many sense organs are present in human? There are 5 sense organs in human body. These are eyes, ears, nose, tongue and skin. In which animal sense of smell is very sharp? A dog has very sharp sense of smell. How bats detect their prey? Bats detect their prey by the method of echolocation. By which part does a butterfly feel surrounding? Butterfly feels their surrounding with a pair of antenna. Which animals are used for decoration and how? Some animals and their body parts are used for decoration. Skin of bear, tiger or other animals are used as decorative items. ये क्वेश्चन नंबर 2, इसमें फिल इन द ब्लैंक्स दिया हुआ है और इसमें मैंने डायरेक्ट इसका आंसर दे दिया है। आप अपने बुक से इसका क्वेश्चन देखकर उसमें भर सकते हैं। और ये 3 नंबर का क्वेश्चन जिसमें ट्रू फॉल्स दिया हुआ है, इसमें भी मैंने इसको डायरेक्ट आंसर दिया हुआ है। आप अपने बुक से इसको देखकर ट्रू फॉल्स टिक लगा सकते हैं। और यहाँ पर चैप्टर 1.5 पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर हमारे इस वीडियो से आपको पढ़ाई में ज़रा भी मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिए और हमारे साथ लगातार बने रहने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि आपके दोस्त लोग भी हमारे चैनल से बेहतर फ़ायदा उठा सके। अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग अगले वीडियो में चलेंगे, तो आइए हम लोग अगले वीडियो में चलते हैं।